Hello and welcome my dear kids. आज हम बात करने वाले हैं लुकिंग अराउंड आपकी GK बुक के लेसन नंबर नाइन के बारे में, जो कि है Safety on road. अब देखो, रोड होता है सड़क। जब भी हम सड़क पर चलते हैं तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम सेफ्टी का सेफ्टी के साथ चलें, यानी कि सुरक्षा के साथ चलें, क्योंकि अगर जहाँ सावधानी हटती है वहीं पर कोई ना कोई दुर्घटना हो सकती है। इसीलिए हमें बचपन से सिखाया जाता है कि रोड पर सेफ्टी रखनी चाहिए। तो चलिए समझते हैं कि Safety on roads में हमें क्या चीज़ें बताई जा रही हैं। Safety on roads, do not do these. अब हमें क्या बताया जा रहा है कि ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। तो चलो हम लोग डिटेल में समझते हैं कि क्या चीज़ें हमको करनी नहीं चाहिए। तो पहला यह है, देखो यहाँ पर कोई बाइक से, स्कूटर से जा रहा है, यहाँ कोई कार से जा रहा है और ये बच्चा रोड पर अपनी फुटबॉल के साथ खेल रहा है। अगर रोड पर फुटबॉल के साथ खेलेगा तो एक्सीडेंट होने के चांसेस हैं, इसीलिए ये चीज़ हमें नहीं करनी है। आप कभी भी रोड पर ना खेलें, ठीक है। यहाँ पर देखो एक कार आ रही है और ये लड़की क्या कर रही है, स्केटिंग कर रही है। यानी कि ऐसे शूज़ होते हैं जिसमें नीचे पहिए लगे होते हैं और आप स्केट कर सकते हो, आप उससे चल सकते हो। तो अगर आप स्केटिंग करोगे और डिसबैलेंस हो जाओगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि गाड़ी आ रही है और आपका एक्सीडेंट हो सकता है। तो ये काम भी हमको नहीं करना है। नेक्स्ट बात यह है कि यहाँ पर बस जा रही है, इसमें कुछ बच्चे बैठे हैं। ये सब बच्चे तो ठीक से बैठे हैं, लेकिन ये बच्चा बाहर निकल के, हाथ निकाल के बाहर, सर बाहर निकाल के झांक रहा है। तो ऐसा करना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर बगल से कोई और गाड़ी आ गई तो इस बच्चे का हाथ कट सकता है, इससे सर पे चोट लग सकती है। इसलिए जब भी बैठें बस या कार के अंदर बैठें, बाहर नहीं झाँकें, ठीक है। यहाँ पर देखो ये कोई वैन है, स्कूल वैन है शायद। इस वैन में सब बच्चे बैठे हुए हैं, वैन चल रही है और चलती वैन से ही बच्चा नीचे उतर जा रहा है। अगर चलती वैन से नीचे उतर जाएगा, चलती हुई गाड़ी से कोई नीचे उतर जाएगा, तो जाहिर सी बात है कि कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि उसका डिसबैलेंस हो जाए, वो उसका बैलेंस बिगड़ जाए और वो गिर पड़े और उसे चोट लग जाए। तो ये भी काम हमें रोड पे नहीं करना है। अब कुछ बच्चे, आप में से बहुत सारे बच्चों ने ये काम ज़रूर ट्राई किया होगा कि वो जो है पीछे मुंह करके अपने पापा के साथ बाइक पे या स्कूटर पे बैठ जाते हैं। तो ऐसा हमें कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे ही पीछे मुंह करके बैठते हैं हमें आगे की चीज़ें नहीं दिखती और पीछे फेस पीछे होता है और जा आगे रहे होते हैं, तो कभी-कभी डिसबैलेंस होने के कारण गिर ना जाने की चांसेस भी होती हैं, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें हमें नहीं करनी। अब यहाँ पर देखो दो बच्चे क्या कर रहे हैं, ये दो बच्चे जो हैं आराम से साइकिलिंग और साइकिल से और ये बाइक से क्या कर रहे हैं, रेस कर रहे हैं, रेसिंग कर रहे हैं और पीछे से कार भी आ रही है। ऐसा करना अच्छा नहीं है, गलत है। तो ऐसी चीज़ों को हमें अवॉइड करना चाहिए। तो ये सब के बगल में देखो क्रॉस लगा हुआ है और हमें बताया जा रहा है साफ शब्दों में कि ऐसे काम हमको कभी भी नहीं करने चाहिए। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर let's do it को करते हैं। लिखा हुआ है have you ever noticed traffic lights on road. क्या आपने रोड पे कभी ट्रैफिक लाइट्स के ऊपर ध्यान दिया है? ट्रैफिक लाइट जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है।
शहरों में ये लगी रहती है और इसका कुछ मतलब होता है। They help us to cross the road safely. तो कभी-कभी ऐसा होता है कि लोग जाते हैं और ट्रैफिक रूल्स की वजह से उन्हें थोड़ी देर वेट करना पड़ता है, उन्हें वेट करना अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसा करने से एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत रिड्यूस हो जाते हैं। और चलिए हम पढ़ते हैं ट्रैफिक लाइट के बारे में। Read the poem then colour the traffic light. हम एक पोएम पढ़ेंगे और इस ट्रैफिक लाइट को कलर करेंगे, लेकिन उसके पहले हमें एक पोएम को पढ़ना पड़ेगा। चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। Twinkle twinkle traffic light. Twinkle twinkle क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये कभी जलती है, कभी बुझती है, कभी इसमें कोई कलर जलता है, कभी कोई और कलर जलता है, तो ये टिमटिमाती हुई नज़र आती है, इसलिए कह रहे हैं ट्विंकल ट्विंकल ट्रैफिक लाइट। मेरे साथ पढ़िए, twinkle twinkle traffic light round the corner shining bright. तो रोड के एक साइड में, किसी कोने में या कहीं मिडल में, कहीं पर वो जो ट्रैफिक लाइट है वो बहुत अच्छे से चमक रही है, शाइन कर रही है। तो मेरे साथ पढ़िए, twinkle twinkle traffic light round the corner shining bright, red means stop. अब ध्यान से समझिए इस बात को, जब भी ट्रैफिक लाइट में रेड कलर आएगा इसका मतलब है कि आपको रुक जाना है। Red means stop, green means go. देखो जी से ग्रीन और जी से गो, तो ध्यान रखिएगा कि ग्रीन का मतलब होता है गो, मतलब जा सकते हो आप। And yellow means be ready to go, और येलो का मतलब यह है आप अपने इंजन को स्टार्ट कर सकते हैं गाड़ी के, और अब इसके बाद आपको जाने का समय जल्दी ही आने वाला है। जब भी ट्रैफिक लाइट में रेड कलर होगा तो आपको रुक जाना है, ग्रीन कलर होगा तो आपको चलना है, मतलब मूव करना है आगे, और येलो कलर होगा यानी कि आपको वेट करना है और तैयार रहना है, क्योंकि अब इसके बाद ग्रीन लाइट होने वाली है और आपको जाने का मौका मिलने वाला है। Twinkle twinkle traffic light round the corner shining bright. तो हमें यहाँ पर क्या समझ में आया? हमें यहाँ पर ये समझ में आता है कि रेड कलर का मतलब रुकना, ग्रीन कलर का मतलब जाना और येलो कलर का मतलब जाने के लिए तैयार रहना लेकिन वेट करना। चलिए अब देखते हैं कि ट्रैफिक लाइट बनी हुई है और इसमें देखो लिखा हुआ है स्टॉप। स्टॉप का मतलब होता है रुकना, और रुकने के लिए हमें कौन से कलर की लाइट को यूज़ करना है, हमने अभी पढ़ा भी है। रुकने के लिए, स्टॉप के लिए हम रेड कलर को वो करते हैं। तो आपको क्या करना है, जो रेड कलर है आपके पास उसको लेके उस रेड कलर को इसमें अच्छे से फिल कर लेना है। और फिल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि ये बहुत साफ़ सुथरा हो और गंदा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए हम इसको फिल कर लेंगे ऐसे। हम्म, थोड़ा सा छोटा कर दें क्या?
जस्ट अ मिनट, हाँ तो ये मैंने रेड फिल कर दिया है। अब नीचे लिखा हुआ है रेडी, यानी कि अब रेडी टू गो है। और आपको भी मैंने बताया था कि रेडी टू गो के लिए आपको कौन सा कलर वेट करना है और तैयार रहना जाने के लिए, तो आपको रेडी टू गो के लिए करना है येलो कलर। तो आप अपना येलो कलर ले लेंगे और यहाँ पर अच्छे से फिल कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। फिर लिखा हुआ है गो। जब आपको गो के लिए कहा जाए तो आप कौन सा कलर देखते हैं, ग्रीन कलर। तो आप यहाँ पर ग्रीन फिल कर देंगे। और इस तरीके से देखिए मैंने कितनी सुंदर से ट्रैफिक लाइट का कलर कर दिया है। आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है, बिना गंदा किए, आउटलाइनिंग करके साफ साफ सुंदर सुंदर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.